अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ winter weight lose routine share करूंगी, क्योंकि समर और विंटर में वेट लूज डिफरेंट होता है, इसी वजह से रूटीन भी डिफरेंट होती है। स्पेशली morning routine के मॉर्निंग में हमें क्या खाना पीना चाहिए जिससे हमारा वेट लूज हो सके। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, जो मेरे चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, और हाँ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैं जो आप लोगों के साथ विंटर रूटीन शेयर कर रही हूँ, क्योंकि समर अब जा चुका है, विंटर आ रहा है, लेकिन ये और बात है कि यूएई में अभी तक समर ही है और पाकिस्तान इंडिया में जो है वो सर्दियां स्टार्ट हो गई हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स शेयर करूंगी, अगर आप इनको फॉलो कर लेंगे तो विंटर में भी आप इजीली अपना वेट लूज़ कर सकेंगी। तो जैसा कि आपको पता है कि विंटर में दिन काफ़ी ज़्यादा छोटे हो जाते हैं और रातें लंबी हो जाती हैं, अपने लिए टाइम निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए आपको morning routine लेके चलनी पड़ेगी जो आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ। आपको सुबह जल्दी उठना पड़ेगा ताकि आपके पास अपने लिए टाइम हो, आप अपने लिए टाइम निकाल सकें। और जो लोग लेट उठते हैं तो वो भूल जाएं कि उनका वज़न कम होगा, क्योंकि आपके पास टाइम ही नहीं बचेगा। पाँच बजे तो मगरिब हो जाती है, अगर आप दो बजे सो के उठ रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत है आपके वेट लूज़ के लिए। अगर आप अपने वज़न को लेके सीरियस हैं और विंटर में भी अपना वज़न कम करना चाह रहे हैं तो इस morning routine को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। सुबह फजर पढ़ने के बाद आपने सोना नहीं है, वहीं से अपनी morning routine स्टार्ट करें। और सुबह का नाश्ता जो करते हैं सही टाइम पे, उनका मेटाबॉलिज्म भी फास्ट होता है, वो सेहतमंद रहते हैं और काफ़ी बीमारियों से भी बचते हैं। इसके अलावा उनकी स्किन भी ग्लो करती है, फ्रेश रहती है और यंग रहती है। तो जैसे ही आपने सुबह उठना है, आपने एक ग्लास गर्म करना है पानी और उसे बैठ के सिप कर कर के पीना है, जैसे आप चाय पीते हैं सेम इसी तरह आपने सिप कर कर के पीना है। गर्म पानी पीने से जिनको कॉन्स्टिपेशन का इशू है वो भी ख़त्म होता है, आपकी स्किन भी ग्लो करती है और आपकी बॉडी भी डिटॉक्स होती है। इसके अलावा आपका मेटाबॉलिज्म भी फास्ट होता है, जिसकी वजह से आपको वेट लूज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। और ये पानी आपने एम्प्टी स्टमक पीना है, यानी ब्रश करने से पहले आपने एक ग्लास ये गर्म पानी ज़रूर पीना है। तो गर्म पानी पीने के बाद आपने वॉशरूम से फ्री होना है। उसके बाद आपने दो अदद खजूरों का इस्तेमाल ज़रूर करना है, इससे आपको विटामिन भी मिलेंगे और आप में एनर्जी भी रहेगी, वीकनेस बिल्कुल भी फील नहीं होगी। आप दिन में चार से पाँच खजूरें ईजीली खा सकते हैं। और काफ़ी लोग कहते हैं कि खजूरें गर्म होती हैं या इसमें शुगर बहुत ज़्यादा होती है, तो नहीं, अगर आपको शुगर की क्रेविंग होती है तो उस टाइम पे भी आप खजूर खा सकते हैं, मना नहीं है। और ख़ास तौर पे हाउस वाइफ जो है वो खजूरों का इस्तेमाल ज़रूर किया करें, आपको काफ़ी ज़्यादा विटामिन्स मिलते हैं, आपको अलग से मल्टी विटामिन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम लोग चार से पाँच खजूरें खा लें तो कहते हैं ये गर्म होती हैं, ज़्यादा नहीं खानी चाहिए। लेकिन आपको मैं यहाँ बताऊँ कि अरब में जो हाउस वाइफ हैं, जो लेडीज़ हैं, वो डेली हाफ के जी खजूर का इस्तेमाल करते हैं। तो आप लोग अगर चार से पाँच खजूरें खा लेंगे तो कोई मुश्किल नहीं है, आप लोग इजीली खा सकते हैं। तो आप लोग इसको डेली रूटीन में लेके आएँ, ठीक है। बहुत अफोर्डेबल प्राइस में मिलती हैं और आप इसका डेली यूज़ ज़रूर किया करें, इसका नुकसान नहीं है, सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है। इसके अलावा एक और पॉइंट है, जब आप सुबह उठती हैं बेड पे ही आप इजीली स्ट्रेचिंग करें अपने बाजुओं की, अपनी लेग्स की।
डेली आप स्ट्रेचिंग ज़रूर किया करें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी जब आप workout करेंगे। ऑलरेडी आपकी बॉडी जो है वो स्ट्रेचेबल होगी तो आपको मुश्किल नहीं होगी, ठीक है। तो अभी बात कर लेते हैं ब्रेकफास्ट की। सुबह सात बजे से साढ़े सात बजे के बीच में आपने नाश्ता कर लेना है, क्योंकि सबसे जो बेस्ट टाइम है ब्रेकफास्ट का वो सुबह सात बजे से साढ़े सात बजे के बीच में है और आपने एग्जैक्ट इसी टाइम के बीच में अपना ब्रेकफास्ट कर लेना है। आप काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखेंगे अगर आप अपनी morning routine इसी तरह लेके चलेंगे। जो पहले आप morning routine लेके जा रहे थे उसको चेंज करेंगे तो आपको वाकई काफ़ी ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा अपनी पूरी बॉडी में, अपनी हेल्थ में। तो आपने जो नाश्ता करना है उसमें आपने प्रोटीन लेना है, जिसमें आप बॉयल एग भी ले सकते हैं, दो से तीन आप बॉयल एग भी ले सकते हैं, आप टू फ्राई एग भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप एवाकाडो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आप एवाकाडो शेक भी बना सकते हैं और इसका सैंडविच बना के भी खा सकते हैं। इसके अलावा ब्रेकफास्ट में आप ओट मील ले सकते हैं, जिसमें वन बाउल ओट मील हो गया, उसके साथ आप नट्स ऐड कर दें और फ्रेश फ्रूट ऐड करके ये भी आप खा सकते हैं ब्रेकफास्ट में। इसके अलावा आप बेसन चीले का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आप प्रोटीन शेक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आप ब्रेकफास्ट में पोहा भी ले सकते हैं, आप पनीर सैंडविच का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, आप पालक पराठा भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पालक की स्मूदी भी इस्तेमाल कर सकते हैं ब्रेकफास्ट में। तो ये हाई प्रोटीन ब्रेकफास्ट है, ये आप सुबह नाश्ते में ले सकते हैं। इसके अलावा एक और अहम पॉइंट है कि आप सर्दियों में फ़िश और चिकन का इस्तेमाल ज़्यादा करें और हर खाने के बाद जो वेट लूज़ टीज़ होती हैं, जो कि ऑलरेडी मैंने अपनी वीडियोस में शेयर की हुई हैं, सेवन वेट लूज़ टी, आप इनका इस्तेमाल करके भी अपना वेट लूज़ कर सकते हैं। आप इन टी को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, आप सुबह मॉर्निंग में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इवनिंग में भी, और bed tea as a bed tea भी आप इन टीज़ में से ले सकते हैं और हर खाने के बाद भी आप टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप एम्प्टी स्टमक नहीं पीना चाहते तो आप हर खाने के बाद जो कावे वगैरह होते हैं, अगर सर्दियों में आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको वेट लूज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। हम में से अक्सर सर्दियों में पानी बहुत ज़्यादा कम पीते हैं। अगर हम ध्यान दें तो दिन में दो से तीन ग्लास ही पी पाते हैं। ग्लास हम पूरा भरते हैं लेकिन एक घूंट पीते हैं और छोड़ देते हैं, पानी ठंडा होता है और हम ज़्यादा नहीं पी पाते। तो आपने कोशिश करनी है, अगर आपने वज़न अपना सर्दियों में भी कम करना है और आप सेहतमंद रहना चाहते हैं, अपनी स्किन भी ग्लो करना चाहते हैं, तो सर्दियों में भी आपने छः से सात ग्लास पानी ज़रूर पीने हैं। और जब भी पानी पीना है आपने नीम गर्म कर लेना है, यानी लूक वार्म। पानी ठंडा होता है रूम टेम्परेचर पे भी, तो आपने थोड़ा सा गर्म कर लेना है और आराम से आप इजीली एक ग्लास एक वक्त में पी सकते हैं। अदरवाइज़ आप एक सिप लेते हैं तो आपकी जो प्यास होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो ये भी बहुत अहम पॉइंट है कि आपने लूक वार्म वाटर पीना है पूरा दिन। जब भी आप पानी पिए लूक वार्म वाटर पिए। और पानी पीने का जो सबसे बेस्ट टाइम होता है वो सुबह का टाइम और दिन का टाइम होता है। जैसे ही रात होना स्टार्ट हो जाती है पानी आप कम से कम कर दें। तो वेट लूज़ के साथ साथ अपनी स्किन को भी ग्लो करने के लिए और यंग दिखने के लिए हमें नट्स और ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। आप हैंड्स ऑफ नट्स और ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ब्लैक भुने हुए चने का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते। आप पीनट जो कि बहुत अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाते हैं, आप उनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप फ्रेश फ्रूट और फ्रेश वेजिटेबल का इस्तेमाल ज़रूर करें।
तो विंटर में जब आप सुबह जल्दी उठेंगे तो आपके पास टाइम होगा workout के लिए, तो 15 से 20 मिनट आपने workout ज़रूर करना है अपने रूम में ईजीली। काफ़ी इजी एक्सरसाइजेज जो हैं वो आप कर सकते हैं, जस्ट जंपिंग जैक exercise भी कर सकते हैं। Workout पे ध्यान ज़रूर देना है, वॉक एक्सरसाइजेज करेंगे तो आपका वेट जो है वो गेन नहीं होगा और इजीली लूज़ भी होता रहेगा। तो आपने सर्दियों में भी ध्यान ज़रूर देना है workout exercise पे, और वॉक सर्दियों में आप ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि आपको गर्मी कम लगेगी, आप बाहर निकल के वॉक कर सकते हैं, आप अपनी छत पे वॉक कर सकते हैं, आप सर्दियों में ज़्यादा टाइम दे सकते हैं अपने workout पे। तो आप लोगों ने workout ज़रूर करना है, बिल्कुल भी मिस नहीं करना। डेली workout करें, आपकी स्किन भी यंग दिखेगी, आप ग्लो करेंगे और आपको वेट लूज़ करने में भी हेल्प मिलेगी। इसके अलावा जो बीमारियां हैं, जिनको कोई भी इशू है, वो भी डेली एक्सरसाइजेज workout ज़रूर किया करें, उससे उनकी बीमारियों को भी दूर भगाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और वॉक एक्सरसाइजेज का सबसे बेस्ट टाइम है सुबह मॉर्निंग का, एम्प्टी स्टमक। इस टाइम पे अगर आप वॉक एक्सरसाइजेज करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने वेट लूज़ करने के लिए, आपका मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट होगा, आपकी स्किन भी ग्लो करेगी और आप यंग भी दिखेंगे। इसके अलावा बहुत ज़्यादा बीमारियों से भी बचेंगे, ठीक है। तो ये थी morning routine. अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो ईजिली आप अपना वेट लूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।